यह महात्मा गांधी के हातों लिखे कुछ ऐसे खत जिनकी निलामी जुलाई 2012 के दोरान लंदन में होने वाली थी लेकिन इस निलामी को रुकवाकर इन चिठियों को भारत सरकार ने 7 करोड रुपे में खरीद लिया और फिर इन्हें एतिहासिक दस्तावेज संभालने वाले विभाग में महफूज रखवा दिया गांधी के इन खतों का जिक्र एक मशूर अमेरिकी लेखक ने अपनी एक किताब में किया और इस किताब को भी भारत के कई राज्यों में बैन कर दिया गया दरसल गांधी के लिखे ये खत एक सवाल खड़ा करते हैं सवाल कुछ ऐसा कि क्या अपने जीवन के एक दोर में किसी पूरुष के साथ महात्मा गांधी के शादिरिक संबंध थे ये खत गांधी ने दक्षन अफ्रिका में रहने वाले एक शक्ष को लिखे थे जिसका नाम था हर्मन कालिन बाख कालिन बाख एक आर्किटेक्ट और बोडी बिल्डर होने के साथ साथ उस समय का एक धनवान व्यक्ति भी था दक्षन अफ्रिका में रहते हुए नोजवान गांधी की मुलाकात कालिन बाख से हुई दोनों दोस्त बन गए और जल्द ही इनकी ये दोस्ती आसमान चड़ कर बोलने लगी कालिन बाख ने गांधी के साथ रहने के लिए एक नया घर बनवाया जिसे उसने खुद डिजाइन किया था इन दोनों ने तकरीबन दो साल तक का समय इस घर में एक साथ व्यतीत किया कालिन बाख को गांधी इसकदर अच्छा लगने लगा कि उसने जोहांसबर्ग के पास मुझूद अपना एक हजार एकड़ खेत भी गांधी के नाम कर दिया अब गांधी वादी लोग भले ही इसे महज दोस्ती का नाम दे लेकिन खुद गांधी अपनी आत्म कथा में कालिन बाख को अपना सोल मेट यानि की आत्मा का साथी बताते हैं बहरहाल दोनों एक दूसरे से उस समय अलग हुए जब 1914 में गांधी और कालिन बाख एक साथ भारत आ रहे थे लेकिन पहले विश्व यूद के चलते कालिन बाख को भारत आने की इजाज़त नहीं मिली जिसके बाद दोनों एक दूसरे को पत्र लिखा करते थे और यहीं वो पत्र है जो की गांधी के चरितर पर आज सवालिया निशान खड़ा करते हैं गांधी द्वारा लिखित इन प्रेम भरी चिठियों का वर्णन लेखक जोसेफ लेलिवेल्ड ने अपनी इस किताब में बखू भी किया है जिसके मुताबिक गांधी ने एक पत्र में लिखा कि तुमने मेरे शरीर पर पूरी तरह नियंतरन कर लिया है और ये गुलामी मुझे हसीन लगती है दोनों इन पत्रों में वादा करते हैं कि वो एक दूसरे से इतना प्यार करेंगे, इतना प्यार करेंगे जितना कि आज तक दुनिया वालों ने देखा तक ना हो इसके अलावा गांधी एक खत में कालन बाख को लिखते हैं कि मेरे बिस्तर के पास आज भी रूई और वैसलीन पड़ी है, जो कि मुझे हमेशा तुम्हारी याद दिलाते हैं तो रुई और वैसलीन का दो दोस्तों के बीच में क्या काम हो सकता है, समझ पाना थोड़ा मुश्किल है खैर उन्होंने कालन बाख से एक खत में वचन लिया कि तुम कभी किसी महिला की और ललचाई निगाहों से नहीं देखोगे एक खत में उन्होंने लिखा कि मैं कभी कलपना भी नहीं कर सकता कि पूरुष और स्त्री के बीच इंटर कोर्स इतना बदसूरत हो सकता है सन 1933 में भेजी चिट्थी में गांधी ने अपनी पतनी को सबसे जहरीली औरत बताया इन पत्रों को आधार बनाकर जोसेफ लेली वेल्ड ने अपनी किताब ग्रेट सोल में दावा किया कि हर्मन कालन बाख के साथ रहने के लिए ही गांधी ने अपनी पतनी से किनारा कर लिया और बरमचार्य धरन कर लिया हैरानी की बात है कि खुद गांधी की पतनी कस्तूर्बा गांधी भी अपनी डाइरी में लिखती है कि कालन बाख के सानिध्य में आने के बाद से मेरा पती मुझसे दूर होता जा रहा है जाहिर है कालेन बाख ने भी गांधी को पतर लिखे थे लेकिन वो पतर आज तक नहीं मिले शायद गांधी जी उन्हें संभाल कर नहीं रख पाए हलाकि कालेन बाख ने गांधी द्वारा लिखी तिये चिठियां संभाल कर रखी चोकि उनकी मिर्तियों के बाद उनकी एक रिष्टिदार को मिली और साल 2012 में लंदन में इनकी निलामी होने वाली थी लेकिन इस निलामी को रुकवा कर उस समय की सरकार ने इन्हें 7 करोड रुपे में खरीद लिया इसी वजह से इंटरनेशनल मेडिया अठकले लगाने लगी कि ये खरीदारी इस चिंता के कारण की गई थी कि इन पत्रों से पता चलेगा कि गांधी समलेंगिक थे दोस्तों समलेंगिक होने को हम बुरा नहीं बता रहे और ना ही कानून के अंतरगत ये कोई अपराध है लेकिन अगर वही शक्ष सत्य को छुपाए जिसने दुनिया को सत्य और अहिंसा का पाठ पड़ाया हो तो चर्चा तो बनती है हैर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर चाहें धन्यवाद